अगर आपका State Bank of India bank खाता है तो आपको भी कभी कभी पैसा निकालने में प्रॉब्लम होते हैं, जैसे कि कैश ट्रांजैक्शन लिमिट या फिर प्राइवेट bank csp और एएपीएस पोर्टल के माध्यम से पैसा नहीं निकल रहा है या फिर कैश विद्रोह करते समय ट्रांजैक्शन फेल होते हैं या ट्रांजैक्शन इशू। ऐसा बहुत सारे प्रॉब्लम होने के कारण आप अपने बैंक खाते से पैसा सही से निकाल नहीं पाते हैं। तो आज मैं आपको कुछ जानकारी दूंगा जिससे आप अपनी बैंक खाते से पैसा निकाल सकते हैं। तो देखो, अगर आप कोई प्राइवेट bank csp के पास जाते हैं पैसे निकालने के लिए तो वहां पर आपका ट्रांजैक्शन फेल होते हैं या कोई दूसरा प्रॉब्लम होने के कारण पैसा नहीं निकलते हैं। तो आपको उसे समय एक आसान सा ट्रिक लगाना होगा, जैसे कि अगर आप दस हज़ार रुपये निकालना चाहते हैं तो आपको पाँच हज़ार करके दो बार ट्रांजैक्शन करना होगा और फिर आपका पैसा निकल जाएगा। यानी पहले पाँच हज़ार रुपये निकासी करो, फिर कुछ देर बाद पाँच हज़ार रुपये निकासी करने पर आपका दस हज़ार रुपये निकासी पूरा हो जाएगा। और कभी कभी ऐसा होता है कि आप किसी भी छोटे bank csp या फिर aeps पोर्टल के माध्यम से पैसा निकालना चाहते हैं तो वहां से आपका पैसा नहीं निकलते हैं। लेकिन अगर आप SBI मेन ब्रांच में जाकर या फिर SBI के mini branch में जाकर पैसा निकालते हैं तो फिर निकल जाते हैं। तो ऐसे में आपको एक काम करना है, अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड लेकर SBI के मेन ब्रांच में जाना होगा और वहां पर अपना aeps सर्विस को चालू करना होगा। यानी कि SBI ब्रांच वालों ने लगभग सभी का बैंक खाता को aeps सर्विस को बंद करके रखते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्रॉड होने के कारण, पैसा चोरी होने के कारण से आपके बैंक खाते को दूसरे छोटे सीएसपी से पैसे निकालने का सर्विस को बंद करके रखते हैं। तो आपको अपना बैंकिंग सर्विस को चालू करवा लेना है। फिर आप कभी भी कोई भी दूसरे प्राइवेट bank csp से या फिर aeps पोर्टल के माध्यम से पैसा निकासी कर सकते हैं बहुत ही आसानी में।